Hello cricket lovers, IPL 2022 का ऑक्शन हो चुका है और आज हम बात करेंगे कि सबसे महंगे खिलाड़ी इस साल के कौन से रहे, उनके पीछे की खास वजह जानेंगे। जाने के लिए वीडियो में एंड तक दे रहे। सबसे पहले हम बात करते हैं पांचवें नंबर पर, यहाँ पर दो खिलाड़ी रहेंगे, वानिंदु हसरंगा और हर्षल पटेल, जिनको आरसीबी ने लिया है। तो इन दोनों को लेने की सबसे बड़ी वजह यह रही है कि चलो हर्षल पटेल का तो समझ में आता है कि हाईएस्ट विकेट टेकर रहे, पर्पल कैप होल्डर रहे और काफ़ी अच्छी गेंदबाजी की उन्होंने, परंतु हसरंगा पर उन्होंने बिलीव दिखाया जो कि अपनी इंटरनेशनल टीम के लिए अच्छा कर रहे हैं और इंडियन पिच पर स्पिनर्स तो अच्छा करते ही हैं और आरसीबी ने अंदाजा लगाया कि हसरंगा काफ़ी अच्छा कर सकते हैं, इसलिए दोनों को दस करोड़ पचहत्तर लाख में खरीदा। अब चौथे नंबर पर शार्दुल ठाकुर आते हैं, जिनको दिल्ली कैपिटल ने दस करोड़ पचहत्तर लाख मिले, परंतु ये ऑलराउंडर कैटेगरी में आते हैं और इनके पीछे काफ़ी सारे टीमें गई थी, जिस वजह से इनका स्थान चौथे नंबर पर आता है। शार्दुल ठाकुर आपको पता है थ्री डी प्लेयर है और हर टीम के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, बल्लेबाजी, गेंदबाजी और फील्डिंग में बहुत ज़्यादा और किस्मत भी इनके ऊपर बहुत ज़्यादा मेहरबान होते हैं। यहाँ पर शार्दुल ठाकुर सबसे ज़्यादा अच्छे ऑलराउंडर माने जा रहे थे। उसके बाद अगर बात करें हम तीसरे नंबर पर श्रेयस अय्यर, जिनको कोलकाता नाइट राइडर्स ने लिया, उनके पीछे खास वजह ये थी कि आईपीएल में बहुत सारी टीमें नया कप्तान ढूंढ रही थी, उसमें कहीं ना कहीं केकेआर भी थी, आरसीबी भी थी और पंजाब भी थी। तो यहाँ पर श्रेयस अय्यर के पीछे काफ़ी सारी टीमें गई और उनको 12 करोड़ 25 लाख में खरीदा है कोलकाता नाइट राइडर्स ने, जो कि काफ़ी काफ़ी भारी कीमत इनको लगानी पड़ी है यहाँ पर। और इस सीजन में सबसे महंगे खिलाड़ियों में ये आते हैं तीसरे नंबर पर। अब दूसरे नंबर पर बात करते हैं हम दीपक चहर की। तो दीपक चहर दूसरे नंबर पर क्यों आते हैं? वो भी बहुत अच्छे ऑलराउंडर्स है। रिसेंट में उन्होंने वेस्ट इंडीज से काफ़ी अच्छी फाइट करी, उसके अलावा श्रीलंका के खिलाफ और साउथ अफ्रीका के खिलाफ काफ़ी अच्छी गेंदबाजी और बल्लेबाजी में भी काफ़ी अच्छा हाथ आजमाया, जिस वजह से उनकी भारी कीमत और काफ़ी सारी टीमें उनके पीछे आई और हाथ लगे वो किसके, सीएसके के। सीएसके ने उनको नहीं छोड़ा और वो चौदह करोड़ में सीएसके के हाथ लगे और सीएसके के काफ़ी इंपॉर्टेंट खिलाड़ियों में से माने जाते हैं दीपक चहर। अब नंबर वन पर आते हैं ईशान किशन। तो ईशान किशन को खरीदा गया पंद्रह करोड़ पच्चीस लाख में, जिसकी सबसे बड़ी वजह थी हर टीम को कहीं ना कहीं ओपनर चाहिए था और ईशान किशन जैसा यंगस्टर जिसको मुंबई इंडियन ने ग्रूम किया और काफी ज्यादा अच्छा ईशान किशन ने अपने डोमेस्टिक करियर में किया, उसके बाद इंडिया में भी अच्छा किया और मुंबई इंडियंस ने काफी ज्यादा इनको सपोर्ट किया। इनका करियर पर कुछ नजर डालते हैं कि इकसठ आईपीएल मैच इन्होंने खेले, जिसमें से इन्होंने आईपीएल में सर्वश्रेष्ठ जो इनका है वो निन्यानवे है और इनके जो टोटल रन है वो चौदह सौ बावन रन है और काफी अच्छे इन्होंने खेले। 2018 से 21 तक ये मुंबई इंडियंस की फ्रेंचाइजी से जुड़े रहे। अब 2022 में भी मुंबई इंडियंस ने उनको अपनी टीम में रखा है। उसके अलावा 2016 से 17 तक ये गुजरात लॉयंस की टीम में रहे थे। और मैंने आपको पांच खिलाड़ी बताए जो कि इस साल सबसे महंगे थे और इनके पीछे की खास वजह ही बता दी कि इनको लिया क्यों गया। और I think आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर अच्छे लगे तो उसको लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में क्रिकेट से जुड़ी अपडेट के साथ।